नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, भारतीय 5.5 जनरेशन के Amca को लेकर के एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी न्यूज़ सामने निकल करके आई है। लेकिन आज की तारीख में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि भारतीय एचएएल के Amca प्रोग्राम को जो कोरियाई के एफ ट्वेंटी वन प्रोग्राम है उससे कंपेयर करते हैं। अगर आप के आई की बात करते हैं यानी कि कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री, तो इनको डायरेक्ट जो लॉकहीड मार्टिन है उनका सपोर्ट हासिल है। वही लॉकहीड मार्टिन जो कि दुनिया में दो दो स्टेल्थ फाइटर जेट को बना चुकी है। और इसके अलावा कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्री ने अपने इस प्रोग्राम को 2001 यानी कि भारत से लगभग 10 साल पहले शुरू कर दिया था। तो आप इसे कह सकते हैं कि ये इनका एक अच्छा फैसला था कि इन्होंने टाइम रहते अपना जो प्रोग्राम है उसे शुरू किया था। लेकिन इसके बाद में इन्होंने आज की तारीख में जो प्रोटोटाइप तैयार किया है तो वो ना तो एक truly fifth generation fighter jet है और ना ही इन्होंने जब इस फाइटर जेट को डिज़ाइन किया था तो उस समय इन्होंने दिमाग में रखा था कि ये एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट को डिज़ाइन कर रहे थे। इन्होंने यहाँ पर यह दिमाग में रखा था कि ये एक ऐसे एयरक्राफ्ट को बनाएंगे जो कि 4.5 जनरेशन के जो फाइटर जेट है जैसे कि राफेल, यूरोफाइटर टाइफून, तो इनसे कहीं ज़्यादा कैपेबल होना चाहिए। इसके अलावा जो अमेरिका के एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और साथ में एफ थर्टी फाइव है तो इनसे कैपेबिलिटीज़ और साथ में स्टेल्थ के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा नीचे होना चाहिए। इसी के साथ में इनका जो वेपन पैकेज है वो आप सबको ऑलमोस्ट विदेशी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ जो के एफ ट्वेंटी वन है उसमें आप सबको केवल साठ परसेंट के आसपास जो स्वदेशी कंपोनेंट्स हैं वे देखने को मिलेंगे। यानी कि ये जो आप Amca और साथ में के एफ ट्वेंटी वन के बीच कंपेरिजन करते हैं तो ये बिल्कुल एक अनफेयर कंपेरिजन है। हालांकि हमें इनसे कोई हेट नहीं है और यहाँ तक कि मैं भी इनको अप्रिशिएट करता हूँ कि इन्होंने कितने ज़्यादा बेटर मॉडल को अपने के एफ एक्स प्रोग्राम के लिए अपनाया है। तो दोस्तों, इसी सब के बाद आज की तारीख में हमारे Amca को लेकर के एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी अपडेट सामने निकल करके आई है जिसके बारे में मैं आप सबको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अभी से वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जाकर के जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, Amca को लेकर के जो अपडेट सामने निकल करके आई है तो उसका जो आर्टिकल है उसे आप सब अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जहां पर जो फाइनेंशियल एक्सप्रेस है तो इन्होंने रिपोर्ट किया है कि Amca का जो डिज़ाइन का वर्क है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है और इसके बाद अब हमारी जो Drdo है तो वो कैबिनेट से अनुमति का वेट कर रही है ताकि उनको जल्द से जल्द यहाँ पर परमिशन मिले, जिसके बाद में वे इसके प्रोटोटाइप का जो काम है उसे और ज़्यादा फास्ट ट्रैक कर सके। साथ ही साथ यहाँ पर हाल ही में आप सबको पता होगा कि एमओडी या फिर सीसीएस के द्वारा तेजस एम के टू के लिए दस हज़ार करोड़ के जो फंड्स हैं वे एलोकेट किए गए थे। तो यहाँ पर सेम Drdo चाहती है कि Amca के लिए लगभग पंद्रह हज़ार करोड़ के जो फंड्स हैं उनको भी एलोकेट किया जाए। अगर आप इस अमाउंट को डॉलर में देखते हैं तो इसे आप रफली दो बिलियन यूएस डॉलर के आसपास का कह सकते हैं। तो इन फंड्स का एलोकेट होना जल्द से जल्द काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब तेजस एम के टू के लिए इन फंड्स को एलोकेट किया था तो उसी समय ये न्यूज़ सामने निकल करके आ चुकी थी कि अब दो से लेकर के तीन महीनों के अंदर हमारी जो सीसीएस है तो उनके द्वारा Amca के जो फंड्स है उनको भी एलोकेट किया जा सकता है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, तो सबसे पहले तो Amca का जो प्रोटोटाइप है तो उसे और ज़्यादा फास्ट ट्रैक मोड में यहाँ पर बनाया जा सकेगा। साथ ही साथ यहाँ पर Amca का जो एसपीवी मॉडल है उसका भी यहाँ पर काफ़ी जल्द ऐलान किया जा सकता होगा। अगर आप एसपीवी मॉडल की बात करते हैं तो इसके तहत जो हमारी प्राइवेट कंपनियां हैं तो उनको भी मौका दिया जाएगा कि वे भी इसकी जो आर एन डी यानी कि रिसर्च और डेवलपमेंट है उसे करे, इसके प्रोटोटाइप में भी अपनी हिस्सेदारी दे और साथ में इसका जो मास प्रोडक्शन है वो भी इन्हीं कंपनियों के साथ मिल करके किया जाएगा। तो अगर आप इस एसपीवी मॉडल की बात करते हैं तो इसके लिए बेसिकली हमारी लगभग चार से लेकर के पाँच ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके नाम यहाँ पर सामने हैं, जिसमें सबसे पहले तो Tata defence, L and T, Kalyani group और साथ में हमारी जो वेम टेक्नोलॉजीज है तो इनके नाम यहाँ पर आगे आते हैं। तो इनमें से एक या फिर दो कंपनियों को सिलेक्ट किया जाएगा जिनका यहाँ पर आप सबको एच के साथ एक जॉइंट वेंचर देखने को मिलेगा। तो ये तीनों कंपनियां मिलकर के, जिसमें एक तो हमारी एच होगी और इसके बाद एक से लेकर के दो यहाँ पर प्राइवेट कंपनियां हो सकती है, तो ये तीनों मिलकर के यहाँ पर Amca का जो प्रोटोटाइप है उसे भी तैयार करेंगे। साथ ही साथ Amca का जो मास प्रोडक्शन है वो भी इन्हीं तीनों के द्वारा किया जाएगा। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा खास बात ये होगी कि एच आप कह सकते हैं कि केवल एक लीडर कंपनी का काम करेगी। इसके बाद में इसके प्रोडक्शन का जो सारा ग्राउंड वर्क है वो हमारी प्राइवेट कंपनियों के द्वारा संभाला जाएगा, यानी कि यहाँ पर इसका जो मास प्रोडक्शन है तो उसमें डिले के कोई भी चांसेस नहीं होंगे और साथ ही साथ जो काम है वो भी टाइम के ऊपर काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से हो सकेगा। इसके बाद एडीए ने पहले से ही Amca का जो पीडीआर यानी कि प्राइमरी डिज़ाइन रिव्यू है वो यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। तो Amca की जो मेटल कटिंग है वो भी इस साल की शुरुआत में हो चुकी थी, यानी कि यहाँ पर ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है कि जब हमारी सरकार के द्वारा यहाँ पर परमिशन और साथ में फंड्स को रिलीज़ किया जाएगा तो उसी के बाद में इसका जो प्रोटोटाइप है वो तैयार होगा। इससे पहले ही इसके ऊपर जो काम है वो शुरू हो चुका है। इन फंड्स के बाद में ये जो काम है ये और ज़्यादा तेज होगा और इसको काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर किया जा सकेगा। तो जैसा कि इसके बाद मैंने आप सबको वीडियो के शुरुआत में ही बताया कि कोरिया का जो के एफ ट्वेंटी वन प्रोग्राम है तो उसमें आप सबको इनके केवल 60% जो स्वदेशी कंपोनेंट्स हैं वे देखने को मिलेंगे, जबकि इसको 2001 में शुरू कर दिया गया था। लॉकहीड मार्टिन का भी इनको डायरेक्ट सपोर्ट है। साथ ही साथ यहाँ पर काफ़ी सारी जो टेक्नोलॉजीज़ हैं वे एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और साथ में एफ थर्टी फाइव से बोरो की गई होगी। और ये एक ट्रूली फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट भी नहीं होगा, क्योंकि इसके अंदर ना तो आप सबको इंटरनल वेपन बे देखने को मिलेगा और इसके बाद इनके जो वेपन्स हैं वे भी आप सबको विदेशी देखने को मिलेंगे। लेकिन इस सब के बावजूद भारत ने इनसे 10 साल के बाद अपना जो Amca प्रोग्राम है वो यहाँ पर शुरू किया और इसके बाद हमारे Amca का जो मार्क वन वेरिएंट होगा तो वो एक ट्रूली फिफ्थ जनरेशन का फाइटर जेट होगा, जिसमें लगभग 75 से लेकर के 80 परसेंट के आसपास जो स्वदेशी कंपोनेंट्स हैं वे आप सबको देखने को मिलेंगे। इसके बाद जैसे ही Amca का मार्क टू वेरिएंट तैयार होता है तो आप सबको दिखेगा कि उसमें ये जो परसेंटेज है ये और ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि सबसे पहले तो Amca मार्क टू वेरिएंट में आप सबको हमारे जो स्वदेशी इंजन्स हैं वे देखने को मिलेंगे, जिसको हम यूके या फिर जो फ्रांस की साफरान कंपनी है इनके साथ में मिलकर के बनाएंगे। इसी के साथ में यहाँ पर इसके अलावा आप सबको जो वेपन्स हैं वे भी स्वदेशी देखने को मिलेंगे, पूरा जो डिज़ाइन है वो भी स्वदेशी है। ओवरऑल कुल मिलाकर के आप कह सकते हैं कि Amca का जो मार्क टू वेरिएंट होगा तो उसमें आप सबको जो इंडिजीनियस कंपोनेंट्स है तो उनकी जो मात्रा है वो 90% से भी ज़्यादा की दिखाई देगी। इसके बाद में अगर आप भारतीय वायुसेना के प्लान की बात करते हैं तो उन्होंने यहाँ पर ये प्लान किया है कि पहले वे इसके लगभग जो सात स्क्वाड्रन्स है उसको अपने बेड़े में शामिल करेंगे, यानी कि 120 से ज़्यादा जो Amca है उन्हें भारत अपने बेड़े में शामिल करेगा। और इसके बाद इसका जो प्रोडक्शन है तो उसे 2028 से लेकर के 2030 के आसपास शुरू करने का प्लान है, यानी कि इस समय के आसपास इसका जो मास प्रोडक्शन है वो HAL और साथ में SPV मॉडल के तहत जिन प्राइवेट कंपनियों को सिलेक्ट किया जाएगा तो उनके द्वारा शुरू कर दिया जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर इसकी पहले जो टेस्टिंग की जाएगी तो उसके लिए लगभग पाँच जो प्री प्रोडक्शन के AmcaPrototype है उनको तैयार किया जाएगा। तो ये जो सब कुछ है इसे भारत बिना किसी विदेशी मदद और साथ में बिना किसी लॉकहीड मार्टिन के सपोर्ट के अचीव करने वाला है और काफ़ी कुछ हम पहले ही अचीव भी कर चुके हैं। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी इसीलिए हुई क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पर जो न्यूज़ है उसे भी कवर करना था कि एफ ट्वेंटी वन को लेकर के भारतीय लोगों के अंदर जो ये कंपैरिजन की भावना आती है तो इसको भी मुझे थोड़ा सा क्लियर करना था और साथ ही साथ Amca की जो थोड़ी डिटेल्स थी वे भी आप सबके साथ शेयर करनी थी। तो बाकी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।